सब्सक्राइब करें SN technical चैनल को और प्रेस करें इस बेल आइकॉन को ताकि आपको मिल सके वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले।
हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है एक बल्ब को मल्टीपल प्लेस से ऑन ऑफ किस तरह किया जाता है। आज के वीडियो में हम इस बल्ब को थ्री प्लेस से ऑन ऑफ करने वाले हैं। That means यह बल्ब है, इसे हम यदि थ्री प्लेस से ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो इसकी कंट्रोल वायरिंग किस तरह की जाएगी वह हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं। फ्रेंड्स आज तो हम इसे तीन प्लेस से ऑन ऑफ कर रहे हैं। यदि आप इसे फोर प्लेस से, फाइव प्लेस से, सिक्स प्लेस से, जितने भी प्लेस से ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं इसी कंट्रोल वायरिंग को आगे बढ़ाकर। तो हम पहले देख रहे थे इसका कनेक्शन किस तरह किया जाएगा और यह किस तरह काम करेगी। उससे पहले हम समझ लेते हैं इसके लिए हमें कौन से स्विच का यूज करना होगा। इसके लिए स्विच की रिक्वायरमेंट देखी जाए तो हम यदि थ्री प्लेस से कर रहे हैं तो पहला और आखिरी तो हमें टू वे स्विच यूज करना होगा। ये हमने टू वे स्विच यूज किए है। यदि थ्री प्लेस से कर रहे हैं तो एक जगह हमें स्पेशल स्विच यूज करना होगा। ये हमने double pole two way switch use किया है। That means आप इसमें देख सकते हैं दो टू वे स्विच मिलकर इसमें बने हैं, छह लोड का टर्मिनल यहाँ पे कनेक्ट है। तो ये double pole two way switch है। तो यह भी एक double pole two way switch है। यदि आप इससे करना चाहते हैं तो इससे भी कर सकते हैं। तो आप इसमें स्विच की रिक्वायरमेंट क्या होगी, यदि आप थ्री प्लेस से कर रहे हैं तो पहला और आखिरी तो टू वे स्विच, बीच में एक स्पेशल स्विच। यदि आप फोर प्लेस से कर रहे हैं तो पहला और आखिरी टू वे स्विच, बीच में दो स्पेशल स्विच। यदि आप फाइव प्लेस से कर रहे हैं तो पहला और आखिरी तो टू वे स्विच होगा, बाकी के तीन हमें स्पेशल स्विच कनेक्ट करना होगा। तो इस तरह आप स्पेशल स्विच को कनेक्ट करके आसानी से कंट्रोल वायरिंग कर लेते हैं। इस तरह की जो वायरिंग होती है इसका रिक्वायरमेंट हमें सपोज यहाँ तो हमने बल्ब लिया है, यदि आप कोई घर की मोटर हो गई या कोई भी लोड हो जिसे हम मल्टीपल प्लेस से ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो इस तरह की वायरिंग करके आसानी से कर सकते हैं। तो पहले हम मेरे कनेक्शन हो गया है, पहले हम देख लेते हैं किस तरह यह काम कर रहा है, फिर हम इसे ड्राइंग में समझेंगे। बट फ्रेंड्स ध्यान रखें जितने भी प्लेस से कर रहे हैं पहला और आखिरी टू वे स्विच होगा और बीच में जितने भी प्लेस होंगे उसमें हमें double pole two way switch. यदि आपके पास double pole two way switch नहीं है तो आप इन स्विचों को मिला के एक स्विच बना के भी कर सकते हैं, but double pole two way switch होगा तो आसानी रहेगी, एक ही स्विच से काम हो जाएगा। अब हम देख लेते हैं किस तरह ये काम कर रहा है, फिर हम इसकी कंट्रोल वायरिंग समझेंगे ड्राइंग में। पहले हम इसकी वर्किंग देख लेते हैं। तो चलिए पहले हम इसकी वायरिंग देख लेते हैं, वर्किंग देख लेते हैं। सबसे पहले हमने इसे यहाँ से ऑन किया है, हम इसे यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। यहाँ से ऑन किया, यहाँ से भी ऑफ कर सकते हैं। यहाँ से ऑन किया, यहाँ से ऑफ कर लिया, यहाँ से ऑन करने के बाद यहाँ से ऑफ। That means कहीं से भी ऑन और कहीं से भी ऑफ आसानी से कर सकते हैं। तो इस तरह की कंट्रोल वायरिंग आप बना के, ये सपोज ये तो लोड था, यदि आप मोटर हुई तो मोटर को भी आसानी से इस तरह कंट्रोल वायरिंग कर सकते हैं। अब हम समझ लेते हैं इसकी वायरिंग हमने किस तरह की है। पहले हम इसे ड्राइंग में समझेंगे, फिर हमने किस तरह इसमें की स्विच में देखेंगे। चलिए पहले हम ड्राइंग में समझ लेते हैं।
तो चलिए हमारी कंट्रोल वायरिंग बन गई है। किस तरह बनी है और किस तरह इसकी वर्किंग रहेगी यह समझ लेते हैं। सबसे पहले तो किसी भी बल्ब को हमें ऑन ऑफ करने के लिए उसमें फेज और न्यूट्रल देना होते हैं। तो हमने न्यूट्रल तो बल्ब में यहाँ से डायरेक्ट दे दिया है और फेज यहाँ से घूम के आएगा। That means जब भी हमारा यह स्विच में यहाँ पे फेज आएगा तो हमारा बल्ब ग्लो होगा। हमने कंट्रोल वायरिंग इस तरह की है कि किसी को भी हम ऑन ऑफ करें तो हमारा फेज यहाँ पे आ जाएगा। किस तरह होगी वह हम देख लेते हैं। न्यूट्रल की तो डायरेक्ट कर दी है। अब यहाँ पे हमने देखा है कि जो double pole two way switch है उसमें सिक्स टर्मिनल है, तो पहले और आखिरी को यहाँ पे हमने लूपिंग कर दिया है। अब इसकी वायरिंग हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमारा फेज यहाँ पे आया टू वे स्विच के लोड में, जिस तरह हम टू वे स्विच के लोड को बीच में कनेक्ट करते हैं। और यहाँ से हमने यदि सपोज हमारा स्विच नीचे की तरफ हुआ तो किस तरह काम करेगा। सपोज यह नीचे है, नीचे है तो हमारी सप्लाई यहाँ पे आएगी, यहाँ से होती हुई यहाँ पे लोड में आ जाएगी। अब ये स्विच या तो ऊपर होगा या नीचे होगा। सपोज नीचे है तो नीचे होने की कंडीशन में क्या होगा, ये सप्लाई हमारी यहाँ पे आएगी, यहाँ से हमने लूपिंग यहाँ पे की है, यहाँ से होती हुई हमारे टू वे स्विच से होती हुई लोड को ऑन करेगी। अब हम समझ लेते हैं यदि यह ऊपर की तरफ हुआ, ऊपर की तरफ में किस तरह काम करेगी, ये हमारे टू वे स्विच की सप्लाई यहाँ पे आएगी, यहाँ पे आने से क्या होगा, ये हमने यहाँ से कनेक्ट यहाँ पे किया है, अब ये टू वे स्विच के यहाँ पे आएगी। अब ये टू वे स्विच या तो नीचे होगा या ऊपर होगा। सपोज ऊपर हुआ, ऊपर होने की कंडीशन में क्या होगा, ऊपर का भी होता है तो यहाँ से हमारी सप्लाई यहाँ पे जाएगी, यहाँ से आने से इस लोड में आ जाएगी और हमारा बल्ब ऑन हो जाएगा। तो इस तरह इसकी वर्किंग रहेगी। ये तो हमने थ्री प्लस से किया है, यदि फोर प्लस से होगा तो एक और special switch double pole two way switch use करना होगा, फाइव प्लस से तो three two way switch use करना होगा। अब हम इसमें देख लेते हैं किस तरह इसकी वर्किंग है, हमने किस तरह कनेक्शन किया है और किस तरह यह काम कर रहा है। फ्रेंड्स इसकी वायरिंग काफ़ी सिंपल है, बट थोड़ा आप समझ के करेंगे तो आसानी से हो जाएगा। अब हम देख लेते हैं किस तरह हमने इसमें कनेक्शन किया है प्रैक्टिकली। चलिए इसका कनेक्शन हम समझ लेते हैं। सबसे पहले जो न्यूट्रल है, इस न्यूट्रल को हमने डायरेक्ट यहाँ पे दे दिया है और यहाँ से ये हमारा बीच के लोड से यहाँ पे आया है। अब हम इसकी वायरिंग स्टार्ट करते हैं। ये फेज हमारा आया इस टू वे स्विच के सेंटर में दिया लोड में, यहाँ से हमारा ऊपर और नीचे से एक एक वायर निकला जो हमारे इस स्विच के लोड में आ गए हैं। दो आप रेड वायर देख सकते हैं और आसपास यहाँ पे हमने लूपिंग की है, आप देख सकते हैं ये हमने लूपिंग करके रखी है, लूपिंग की है। और यहाँ से जो दो वायर निकले हैं ये हमारे दो वायर इस स्विच में आ गए हैं। आप चाहे तो दूसरा स्विच जो हमने दिखाया था इस तरह का स्विच भी यूज करके आसानी से कर सकते हैं। तो वायरिंग उसी तरह की गई है जिस तरह हमने ड्राइंग में दिखाई थी। अब एक बार फिर से देख लेते हैं ये काम किस तरह कर रहा है। तो चलिए देख लेते हैं। हमने इस स्विच को यहाँ से, बल्ब को यहाँ से ऑन किया, यहाँ से ऑफ, यहाँ से ऑन, यहाँ से ऑफ, यहाँ से ऑन, यहाँ से ऑफ। That means कहीं से भी ऑन और कहीं से भी ऑफ आसानी से कर सकते हैं। इसका रिक्वायरमेंट जब अधिकतर वहाँ भी होता है जहाँ पे हम एक मोटर को मल्टीपल प्लेस से ऑन ऑफ करना होता है, तो भी आप कर सकते हैं। एक लोड को कहीं से भी ऑन ऑफ आसानी से किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स I hope आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं और इस वीडियो को टॉपिक से रिलेटेड आपको जो भी डाउट्स है कमेंट्स में जरूर पूछें, हम पूरी कोशिश करेंगे उसका जवाब दे सकें। सो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thanks friends.